हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सब मैं अभी बेक आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूटूब चनल यूपी पार्ट साला पर जैसे कि आप सभी को पता है हम डियालेट्स फोर सेमस्टर के लिए मैथ पढ़ रहे हैं और इसकी लगबग हम नो क्लासे कर चुके हैं अ जिस तरह के कोशन्स आपके एक्जाम में बनते हैं उनके बारे में हमने डिसकस किया था आज जो पढ़ने वाले हम आज पढ़ेंगे हम यूनिट 6 और 8 के बारे में जिसमें आपको पासे से संबंदित कोंसेप्ट के बारे में पढ़ना है किस-किस टाइप के कोशन्स आपक जानते होंगे, dice जो होता है, वो एक घंके टाइप का होता है, ठीक है, कैसा होता है, घंके टाइप का होता है, इसकी सेफ मैं बना जेता हूँ, कुछ इस तरीके का आपका dice होता है, जिसको हम हिंदी में पासा बोलते हैं, ठीक है, इसकी जो होती है, छे सत्य होती है, वो छे की यह कि हाईट होती है वह आपस में क्या होती है वह बरावर होती है ठीक है मतलग corrupted उसको पासा जिसको हम इंगली cert WILL DANE ठीक है इसकी जो होती है लेंत उकोस टू डेगा इकोस टू उस्थ हाइट होती है ठीक है और इसकी जो होती है 6 बरावर सत्य होती है 6 सत्य होती है जो क्या होती है बरावर होती है आपस में ठीक है 6 सत्य होती है आपने जो लूड़ों खेली होगी उन लूड़ों पर क्या आते बिंदू आते हैं एक से लेके 6 तक के बिंदू अंकित होते हैं उस पर इस टाइप से एक बिंदू, दो बिंदू, तीन बिंदू, चार बिंदू, पांच बिंदू, और छे बिंदू, ठीक है? छे बिंदू, इस टैप से बिंदू आम्कित होते हैं जो आपने लुडो खेली हैं लेकिन जब हम questions की बात करते हैं तो question में आपको यहाँ पे बिंदू भी मिल सकते हैं एक से लेके 6 तक के number भी मिल सकते हैं आपको पासे पर किसी color का नाम भी मिल सकता है ठीक है पासे पर तो इस सब के बारे में discuss करेंगे हम ठीक है तो मैंने क्या बताया अभी तक कि पासा जो हो सकते हैं ठीक है एक से लेकर 6 होते हैं ठीक है उसके बाद अगर हम बात करें कि एक पासे को जब हम उच्छालते हैं अचानक जब हम एक पासे को उच्छालेंगे तो कितनी सत्य उपर आती है किसी भी पासे को जब हम उच्छालते हैं तो आप सभी को पताए कि एक ही सत्य उस ठीक है तो जो हम पासे को यह डाइस को रैंडमली उच्छालते हैं यह रैंडमली फैकते हैं तो उसकी एक ही सतय उपर आती है ठीक है इतनी बाद ध्यान रखनी है इतनी बाद समझ में आरी होगी आप सबी को ठीक उसके बाद इसकी 6 की 6 सत्य क्या होती है आपस में बराबर होती है इसी लिए इसको हम क्या बोलते हैं इसी लिए इसको हम बोलते हैं समांगी पासा डाइस को हम क्या बोलते हैं समांगी पासा ठीक है इतनी बाद समझ में आ रही होगी कि उसके बाद अगर हम एक पासर को उच्छा लैं तो उसका जो sample space होगा वो कितना होगा या क्या होगा उसके बारे में देख लेते हैं इसको मिठा दो चलिए इसको मिठा लेता हूं sample space sample space जिसको हम हिंदी में बोलते हैं पिर्ती दर्स समज्टी अधिक है सेंपल स्पेस का मतलब है जैसे कि मैंने एक सिक्यों को उच्छाला तो टोटल कितनी कंडिशन होती हमारे पास दो कंडिशन होती यह थो है ठैर आता है तो जो टोटल कंडिशन का सेंपल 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 स जो हमने एक पासे को उछाला तो उसका जो सेंपल इस्पेस होगा वो क्या होगा पासे का जो सेंपल इस्पेस होगा या तो उपर क्या आएगा एक फलाकाता उपर एक सता आती है या तो उपर की सते पर एक आएगा या दो आएगा या तीन आएगा या चार आएगा या च्याओं इसी तरीके से अगर हम वें दू की बात करें वे Ilू का जो जैन 오र एक विंदू ऑगा यह अगर कि 1-3 चार य पारे श्यार क्या स्वल आपnot 2020 यहिसका सैंपल्ड इसको 20 को सिब्डीम कि ने होता है इसका सारा कसारा समस्फेस और हो टाता है टोटल कंडियों के सब्सक्थ होगा गार एक बिन्दु दो तीन चार पाच कि या च्छ सब्सक्राइब हो यह इसका सेम्पल इस्पेस हो जागा फिर इतनी बाद समझ में आ इसको मिटा दो चलिए इसको मिटा देते हैं तो अगर हम मैं बात कर लूँ कि एक पासे को उच्छानने पर एक पासे को उच्छानने पर किसी एक अंक्य के उपर आने की जो प्रायक्ता होगी वो कितनी होगी तो किसी एक अंक के उपर आने की जो प्राइकता होगी वो क्यों होगी आपकी होगी बन बाई 6 ठीक है तो पासे को उच्छालने पार किसी एक अंक के उपर आने की प्राइकता जो होगी वो आपकी क्यों होगी बन बाई 6 ठीक है क्योंकि कोई न कोई एक नंबर उपर आएगा वो क्यों होगी वन आयाएगा टोटल कितनी कंडिशन है हमारे पास च्छे तो च्छे निच्छ आ जागा तो वन बाई 6 के होती है आपकी किसी एक पास के उच्छालने पर किसी एक अंक के उपर आने की प्राइकता होती है इतनी बाद समझ में आरी होगी आप सबेको चलिए आगे चलते हैं यहाँ तक कोई दिक्कत परिशानी हो आपको तो कमेंड सेक्षन में कमेंड करके आप इस चलाो जकि किसी तूर्फा साथ उच्छा लेंगे तो कितनी को टोटल कंडिशन होंगी हमारे किसी भी सत्रक्राले जिल्फा पर आने की वो किस तरीकाई से लिखा लेंगे उसको देख लेते हैं ठीक है picks दो पासों को दो पासों को एक साथ उच्छालने पर ठीक है? जब हम दो पासों को एक साथ उच्छालते हैं तो कितनी कंडिशन हो सकती है हमारे साथ? ठीक है? जब हम दो पासों को उच्छालते हैं उनका जो sample space आता है sample space जिसको इंदी में बोलते हैं पिर्ती दर्स समस्टी क्या बोलते हैं पिर्ती दर्स समस्टी ठीक है क्या होगा देखो जब हमने एक पासे को उचा दा तो टोलर हमारे पास कितनी condition आई थी 6 condition आई थी 6 तरीके से उपर कोई भी नंबर आ सकता है जब हम दो पासे को एक साथ उचा लेंगे तो हमारे पास 36 तरीके से कोई भी सत्य उपर आ सकती है 36 तरीके से कोई भी सत्य उपर आ सकती है ये कोई भी नंबर उपर आ सकता है कौन कौन से नंबर आ सकते हैं उसको देख लिते हैं देखो जैसे कि हम एक पासे पर क्या सकता है एक आ सकता तो दूसरे पासे पर क्या सकता है ठीक है उसके बाद अगर एक पासे पर एक है तो दूसरे पासे पर चार पहले पासे पर एक दूसरे पासे पर पांच और पहले पा एक, दूसरे पासे पर छे, इस तरीके से आ सकता है, ठीक है, इस तरीके से दो, एक, दो, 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 तीन, ठीक है, उसी तरीके से आ सकता है, पहले पासे पर दो, और दूसरे पर एक, ठीक है, उसी तरीके से दूसरे पासे पर दो, पहले पासे पर दो, दूसरे पासे पर दो, तीन दो, तीन तीन, तीन चार, तीन पांच, तीन छे, ठीक है, उसके बाद, चार एक, चार दो, चार तीन, चार चार, चार पांच, चार छे, उसके बाद क्या आएगा आपका, पांच एक, पांच दो, पांच दो, पांच तीन, पांच चार, पांच पांच ठीक है, उसके बाद आएगा आपका, पांच छे, उसके बाद आएगा आपका, छे, एक, छे, दो, छे तीन छे चार छे पांच और छे चे ठीक है इतनी कंडिशन आपकी बनेगे कितनी कंडिशन होगी टोटल गिन लो एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चोदा पंदरा सोला सतरा अठारा उननिस बीस एकिस 22, 23, 24, 26, 27, 28 29, 30, 32, 32, 33, 34, 35, 36 तो टोटल हमारे पास कितनी कंडिशन होती है टोटल 36 कंडिशन होती है किसी भी नंबर के उपर आने की ठीक है जब हम दो पासों को एक साथ उचा लेंगे चो 36 तरीके से कंडिशन बन सकती है हमारे पास इतनी बाद समझ में आरी होगी आप सभी को चलिए आगे चलते हैं इसक्रीन सोट ले ला चाहते हैं तो इसक्रीन सोट ले लीजिए वरना मिठा जेता हूँ इसको उसके बाद मैंने आपको पिजली क्लास में प्राइक्ता लिकालने का प्रोबैबिलिटी लिकालने का एक फोर्मॉला बताया था ठीक है उसी फोर्मॉलियों को मैं दूसी तरीके से बताना चाहता हूँ आपको उसे देख लीजिए जैसे दूसरा फोर्मॉला होता है किसी भी इवेंट की इवेंट पी मिन्स प्रोबैबिलिटी किसी भी इवेंट की जो प्रोबैबिलिटी होती है वो क्या होती है एन इ एन इ अपोन क्या होती है एन एस होती है जहां पे जहां पे एन इ क्या है हमारी संभावित सं भावित गटना ठीक है और एन एज जो होती है हमारी वो क्या होती है कुल गटना है ठीक है इंगलिश में हम बोलते हैं एन ए को इंगलिश में हम एन ए को बोलते है फैवरेवल फैवरेवल आउटकम और एन एस जो होता हमारा वो कितना होता है टोटल आउटस कम ठीक है किसी भी प्रोबिवरेवलेटी के फार्मुला लिकानने के लिए यह होता जैसे मैंने बात कराएगी एक शिक्को को मैंने उच्छा ला एक पासे को उच्छा लेंगे हम तो कोई एक ही नमबर हमारे उपर आएगा जैसे की मैंने सेंपल इस्पेस बढाया था पासे का क्या होता है पासे का होता है एक पासे को उचा लेंगे था एक, दो, तीन, चार, पंच, 6 ठीक है P equals to N E upon N S N E क्या होगा हमारा कितनी condition है संभावित घड़ना कितनी संभावित घड़ना है हमारे पास केवाल एक है हमसे बोला गया कि दो के उपर आने की घड़ना तो दो कितनी बार आया हुआ है एक बार आया हुआ तो दो एक बार उपर आ सकता है तो N E कितना होजागा 1 N S जो होता वो total outs कम होता कितने आ सकते है total कितने आ सकते है वो 6 आ सकते है तो नीचे कितना होजागा अच्छ है तो इसलिए जो 2 के उपर आने की जो प्रायक्त होगी हमारी वो कितनी होगी 1 by 6 होगी आई थी ये question आपको अच्छे से समझ में आया होगा ये बाते आपको अच्छे से समझ में आ गई होंगी चलिए आगे चलते है अगर आपको फिर भी कोई problem है कोई doubt है तो आप comment section में comment करके इससे पूछ सकते है ठीक है उसके बाद आपका आता है नोट एक note लिख लिजिए note पहला ये है कि यदि यदि किसी गटना के घटित होने की घटित होने की प्रायक्ता किसी घटना के खैटित होने की प्रायक्ता क्या है आपकी P E है ठीक है तथा घटित नय होने की घटित नय होने की प्राइक्ता क्या है आपकी P E बार ठीक है तव हमारा क्या होता है जो P E प्लस P E वार का जो सम होता है वो 1 के एक क्वेश्ट्टू होता है ठीक है इतनी बार समझ महुँ रही है जैसे कि अपने एक पासे को उच्छाला पासे को उच्छाने पर दो के उपर आने की जो प्राइक्ता होगी ठीक है प्लस 2 के उपर ना आने की जो प्राइक्ता होगी दोनों का सम क्या होगा हमारा बन होगा ठीक है जैसे हम लिखा ले देखो जैसे हम लिखा ले कि 2 के उपर आने की sample space क्या बताया था मैंने पासे का एक पासे का बन में से हम माइनस करते हैं तो पी इडैस जो हो जागा हमारा पी इडैस जो होगा वो कितना पी इवार जो हो जागा हमारा बन में से हम माइनस करते हैं क्योंकि टोटल किसी भी प्रियोग की किसी भी प्रियोग में कुल घटनाओं के घटित होने की जो प्राइक्त होती है वो ना घटित होने की हमारे पास क्या आजाएगी प्रायक्ता आजाएगी तिसलिए हम दो के ऊपर आने की जो प्रायक्ता बन बाई 6 है बन में से हम माइनस कर देंगे तो क्या आजागा हमारे पास ना घटित होने की प्रायक्ता ठीक है तो कितना आगा यहां से आएगा हमारे पा जो कि हमने लिख रहत रहा है। ठेक है? तो I think ये बात पर आपको सम्झ में आगी होगी, यदि किसी घट ना के घटित होने का प्रयैक्टतर PE है और घटित ना होने की प्रयैक्तर क्या है? PE वार है, तब दोनों का समझों होता है वो कितना रिगा नड़कित होने की प्राइकता रिए गटपत्र होने की भे u र मिर्षी Denam प्राइकताज होती है हमारी किसी भी घटणा के गटीत होने की प्राइकताज hai वो हमेशा 0 से बड़ी होगी या 0 होगी लेकिन 1 से कम ही होगी या 1 होगी 1 से जादा नहीं होगी ठीक है ना ही negative में होगी ना ही 1 से जादा होगी ठीक है तो क्या हो सकता है देखो इसकी condition होगी किसी भी घटना के घटी दोने की प्राइक्ट था ग्रेलां और इक्वल्ट किसके होगी जीरो के ये ठीक है formulated और लाज ये बात आपको समझमें आ रहे होंगी तो आजकी class में इतना ही रहने देते हैं ठीक है मिलता हो अगली वीडियो हम chosen के बारे मिंदिसकस करेंगे यूनिट 9 के जो ने ताक्श के पत्तो से संब्दित है और आपके से संब्दित से संसे हैं। ठीक है। तो यूनिट 6 एड और जल्दी जल्दी से संसे हैं। और आपको पता चल गया होगे कि आपके एक्जाम जो है वो दीपावली से बाद है ठीक है तो आप टेंसन न लें बिर्कुल भी फ्री माइंड होके अपनी तैयारी करें अच्छे से जितना आपको पढ़ाय जा रहा है उसका अच्छे से रिविजन करें सिलेवस की बिर्कुल भी चिंता ना करें सिलेवस हम आपकट कम्प्लीट कराएंगे वो बिदिन टाइम में कराएंगे ठीक है तो चलती चलिए मिलता हो के लिए वीडियो में इसी उस्ता और मंगे साथ तब तक के लिए नमस्कार